वित्तमंत्री अरुन जेटली, CCS की बेटे के बाद प्रेशनांस कर रहे हैं, आईए आपको दिखाते हों क्या कह रहे हैं? ये भी आरक्षन था, और ये इसलिए था कि जो लोग देश की सीमा के साथ रहते हैं, क्योंकि उनके जीवन में काफी उतल-फुतल रहती है, तो उनको आरक्षन दिया जाए, तो अभी तक 2004 से वो केवल लाइन ओफ कंट्रोल के साथ रहने वाले लोगों के लिए आरक्षन था और जैसा आपको मालूम है कि लाइन ओफ कंट्रोल उपरी सो में है, इंटरनाशनल बॉर्डर के साथ जो रहते हैं, उनके लिए आरक्षन नहीं था, हाना कि दोनों की परिस्तिती लगबग एक जैसी है, तो आज जब उस एक्ट को अमेंड करना एक ओर्डिनेंस के माद्यम से, और उस आरक्षन को इंटरनाशनल बॉर्डर के साथ रहने वाले लोगों पे भी लागू करना, ये एक प्रमुक्रिर ने मंत्री परिशद्न लिया है. अजब लियुक्तिंग झचम्रिय आप महान। इसक्वा प्रमाव खज करना एक पम भाले मंत्री लेको इंटरना एक अक्षमिर है। आप्रोवे लिए प्रड़ी आप्राइब आप्राइब टेज अप्राइब के लिए आप्राइब टेज अप्राइब करें। the same has been made applicable by amending the 1954 Constitutional Order. Similarly, the 10% reservation, this I did not say in Hindi, so I am reiterating it now, meant for economically weaker sections, which was the Constitutional Amendment passed recently, has also been made applicable to the state. There is a third change that the reservation for certain areas, which conventionally people have lived a disturbed life because they are on the national borders or the line of control. Under the 2004 Jammu and Kashmir Reservation Act, that reservation existed only for those living next to the line of control. The same criteria will now apply and be applicable to those living next to the international border. कुछ developing projects थे जो आज क्लीर किये गाए, एक प्रमुख developmental project था कि राजकोट में, एक नएा greenfield airport, यह 1405 करोड की लागत से होगा, Airport Authority of India इसको इसको इनिशेली डिवलफ करेगी, corporate model होगा इसका कोई special purpose vehicle बनाएगी और इसको बाद में इसकी equity क्या हो वो Airport Authority of India ते करेगी